Hello guys, welcome back to the channel. और आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को बताऊंगा कि आप कैसे Cambodia का e-visa अप्लाई कर सकते हो, उसका क्या प्रोसेस है, क्या फ़ीस है, Arrival Card क्या होता है और भी बहुत सारी चीज़ें हैं और क्या-क्या मिस्टेक्स हैं जो आपको अवॉइड करनी चाहिए जिससे आपका पैसा और आपका समय दोनों बचे। तो बहुत सारी चीज़ें हैं यार जो मैं आपको आज के वीडियो में बताऊँगा। So make sure you watch this video till the end. तो यार Cambodia के लिए वैसे तो Indian citizens के लिए वीज़ा ऑन अराइवल भी अवेलेबल है, पर बहुत लोगों से सुनने में आ रहा है और मैं इंटरनेट पे भी काफ़ी वीडियोस देख रहा हूँ कि बहुत लोगों को डिपोर्ट कर दे रहे हैं और ख़ास करके जो लोग लैंड बॉर्डर से जा रहे हैं उनको भी काफ़ी ज़्यादा तकलीफ़ हो रही है। तो बेटर यही है कि आप यहाँ से e-visa लेके जाएँ और e-visa के साथ भी और भी कुछ डॉक्यूमेंट्स हैं जो इस वीडियो में मैं जिसके बारे में आगे बात करूँगा। तो सबसे पहले मेरी स्क्रीन में चलते हैं और मैं आपको उसमें बताऊंगा कि आप कैसे Cambodia का e-visa अप्लाई कर सकते हो, उसमें क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट्स हैं और उसका क्या प्रोसेसिंग टाइम है। उसके बाद मैं आपको वापस यहाँ पे मिलता हूँ।
तो यार सबसे पहले आपको गूगल में सर्च करना है Cambodia e-visa. उसके बाद आपको ये सबसे पहली लिंक मिल जाएगी वेबसाइट की, जो कि ऑफिशियल वेबसाइट है e-visa kingdom of Cambodia. तो आपको इसमें क्लिक करना है। उसके बाद बस आपको नीचे आके अप्लाई नाउ में क्लिक करना है। उसके बाद आपको ये बस कैप्चा फिल करना है। उसके बाद अप्लाई नाउ। उसके बाद आपके सामने ये पेज खुल जाएगा। ये बहुत ही सिंपल सा फॉर्म है, इसमें आपको सारी डिटेल्स भरनी है। और उससे पहले मैं डिटेल्स भरूँ, मैं आपको बता दूँ कि आपको यहाँ पे वीज़ा टाइप में दो वीज़ा मिल जाएंगे, एक टी और ई। तो आपको वीज़ा टी सेलेक्ट करना है जिसका फ़ीस जो है थर्टी सिक्स डॉलर है, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये जो दूसरा वीज़ा ये बिजनेस वीज़ा के लिए, तो आपको टी वीज़ा सेलेक्ट करना है। उसके बाद बस आपको यहाँ पे अटैच पासपोर्ट में क्लिक करना है, आपको अपना पासपोर्ट जो है अटैच करना है। तो मैं यहाँ पे एक डमी पासपोर्ट अटैच कर दे रहा हूँ। सिमिलरली आपको अपनी एक फ़ोटो अटैच करनी है, तो मैं वो भी अटैच कर दे रहा हूँ। उसके बाद आप यहाँ पे क्रॉप कर सकते हो अपने फ़ोटो को, तो मैं इसको जल्दी से क्रॉप कर दे रहा हूँ। उसके बाद बस मैं जल्दी से यहाँ पे अपना डिटेल्स भर दे रहा हूँ और आपको अपने पासपोर्ट के हिसाब से सेम टू सेम वैसे ही डिटेल्स भरनी है। तो मैं जल्दी से यहाँ पे एक डमी डिटेल भर देता हूँ आपको दिखाने के लिए। तो यार ये मैंने जो है फॉर्म को भर दिया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे आपको अपना नाम डालना होता है, telephone number, email ID, gender, date of birth, आपका कंट्री, नेशनैलिटी, आपका एड्रेस। एड्रेस आप ध्यान रखिए कि आप जो है पासपोर्ट का ही एड्रेस डालें, करेंट एड्रेस डालने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद आपको स्टेट डालना है, आपका Cambodia में एड्रेस। अगर आप दो जगह रुक रहे रुक रहे हैं, फॉर एग्जांपल अगर आप सी एम भी रुक रहे हैं और फ्नॉम पेन भी रुक रहे हैं, तो आप एंड डाल के दोनों हॉस्टल या होटल का एड्रेस डाल सकते हैं। उसके बाद ये सब बाकी मैंडेटरी नहीं है। यहाँ पे आपको अपना पासपोर्ट नंबर डालना है, पासपोर्ट का इशू डेट, एक्सपायरी डेट और आपका का किस कंट्री में आपका जो है पासपोर्ट इशू हुआ है। उसके बाद जो ये है वीज़ा टाइप, जैसे मैंने बताया आपको वीज़ा टी सेलेक्ट करना है जिसकी फ़ीस थर्टी सिक्स डॉलर्स है। उसके बाद flight ticket, bus ticket, hotel reservation, और ये सब जो है ऑप्शनल है, लेकिन मैं आपको रिकमेंड करता हूँ कि आप Cambodia आने की टिकट और वहाँ से जाने की टिकट दोनों को कंबाइन करके एक पीडीएफ बना के इसमें ज़रूर से डाल दें फ़्लाइट टिकट में। और होटल रिजर्वेशन भी अगर आपका दो रिजर्वेशन है तो दोनों को कंबाइन करके एक पीडीएफ बना के आप यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं। मैंने भी ये किया था। बस टिकट और अदर्स में आपको कुछ भी अटैच करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप फ्नॉम पेन से सी एम रीप जा रहे हैं, सी एम से, सी एम रीप से फ्नॉम पेन जा रहे हैं, तो आप उसकी बस की टिकट अगर आपने ऑनलाइन बुक की है तो आप उसको भी डाल सकते हैं। लेकिन मैं यहाँ पे रिकमेंड करूँगा आप होटल और फ्लाइट को ज़रूर से डालें। उसके बाद आपको यहाँ पे इंटेंडेंट डेट ऑफ एंट्री डालनी है, आप किस दिन Cambodia एंटर करेंगे। उसके बाद जो है पोर्ट ऑफ एंट्री, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, तो यहाँ पे आप ये दोनों एयरपोर्ट देख सकते हैं, फ्नॉम पेन और सी एम रीप, ये दोनों को आप डाल सकते हैं। नहीं तो यहाँ पे बावेत बॉर्डर और भी बाकी बॉर्डर्स वगैरह हैं, तो अगर आप वहाँ से एंट्री ले रहे हैं तो उसको भी डाल सकते हैं। लेकिन मैं रिकमेंड करूँगा कि आप एयरपोर्ट के थ्रू ही जाए, क्योंकि बहुत लोगों से सुनने में आ रहा है कि इश्यूज़ हो रहे हैं एंड बहुत सारे इश्यूज़ सुनने को आ रहे हैं, एंट्री डिनाई भी किए जा रहे हैं कई लोगों के। तो आप, आप अब यहाँ पे आपको ये डिटेल्स डालनी है, उसके बाद आपको नेक्स्ट में क्लिक करना है। उसके बाद जैसे ही आप नेक्स्ट में क्लिक करोगे आपको यहाँ पे रिव्यू के लिए दे देगा, तो ये आपको अपना पिक्चर वगैरह सारा रिव्यू करना है, आपको अपने सारे आपने जो डिटेल्स दिए हैं वो सब कुछ आपको रिव्यू करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको अग्री करके सबमिट कर देना है। आप जैसे ही सबमिट करोगे आपको थर्टी सिक्स डॉलर्स का पेमेंट करने बोलेगा। तो आप उसके लिए मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप फॉरेक्स कार्ड से पेमेंट करें, जिसमें जिसमें आपका कोई भी एडिशनल फॉरेक्स चार्जेस ना कटें, नहीं तो आपको ऊपर के चार्जेस देने पड़ सकते हैं, दो परसेंट ढाई परसेंट एक्स्ट्रा। तो ये आ गया हमारा यहाँ पे पेमेंट पेज। तो यहाँ पे आप अपना कार्ड का डिटेल्स सेलेक्ट करके यहाँ पे पेमेंट कर सकते हैं। जब आप पेमेंट कर लोगे उसके बाद आपको एक आईडी जनरेट होगा, एप्लीकेशन नंबर आपका जनरेट होगा, वो आपको आपके ईमेल पे मिल जाएगा और यहाँ पेमेंट करने के बाद भी मिल जाएगा। उसके बाद आप क्या बोलते हैं, यहाँ पे एक ऑप्शन है चेक एंड चेंज करके इस वेबसाइट में ही, तो यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करोगे यहाँ पे आप अपना वो रेफरेंस नंबर और ईमेल आईडी डाल के सबमिट करके आप चेक कर सकते हो कि आपके वीज़ा का स्टेटस क्या है। तो बस यही प्रोसेस है, ज़्यादा कुछ कठिन नहीं है और आपका वीज़ा जो है आपको तीन से चार बिजनेस डेज़ में अप्रूव हो जाएगा अगर आपकी सारी डिटेल सही है तो।
तो यार बस बहुत ही आसान सा प्रोसेस है, पाँच से दस मिनट में आप ये वीज़ा को फिल कर सकते हो, कोई तकलीफ़ नहीं होगी। लेकिन इसके बाद जो है जब आप Cambodia एंटर करते हो तो आपको सात दिन पहले, आपको Cambodia में एंट्री के सात दिन पहले एक Arrival Card होता है, जिसका मैं लिंक नीचे दे दूंगा और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगा। तो आपको वो Arrival Card फिल करना होता है। वैसे मैं आपको बता दूं ये जो Arrival Card है उसको फिल करना मैंडेटरी नहीं है, आप Cambodia पहुंच के भी फिल कर सकते हो। लेकिन जब आप इंडियन एयरपोर्ट वगैरह से आप लीव करोगे या आप किसी और कंट्री से भी जा रहे हो तो लोग शायद आपसे पूछ सकते हैं आपका Cambodia का वीज़ा और साथ में Arrival Card. तो बेटर ये होगा कि आप पहले से Arrival Card को फिल कर दें ताकि आपको एयरपोर्ट में ज़्यादा तकलीफ हो ना। और दूसरी बात ये है कि यार वो लोग Indian citizens को देख के थोड़ा और एक्स्ट्रा डॉक्यूमेंट्स मांगते हैं, तो बी कॉशियस। मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप फाइव हंड्रेड डॉलर्स अपने साथ लेके चलें।
Minimum 500 यूएस डॉलर्स अपने साथ कैरी करें, क्योंकि Cambodia की जो करेंसी है वो डॉलर्स है, यूएस डॉलर्स है, वहाँ पे बहुत इजीली एक्सेप्ट हो जाती है। और उसके अलावा जो है आप अपना रिटर्न टिकट रेडी रखें, होटल का जो होटल का जो आपका वाउचर है उसको भी रेडी रखें, और हो सके तो साथ में एक ट्रैवल इंश्योरेंस भी रखें। तो ये सारी चीज़ें वो लोग देख सकते हैं। और e-Visa जो है आपको उसका दो प्रिंट आउट लेके जाना है, उसमें लिखा भी हुआ है, ब्लैक एंड वाइट चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आप मेक श्योर कि आप वहाँ e-Visa का दो प्रिंट आउट लेकर जा रहे हो। और बाकी चीज़ों का भी मैं आपको बोलूँगा कि आप प्रिंट आउट लेके जाओ, ताकि वो लोग जैसे जैसे मांगे आप उनको दिखा सकते हो, क्योंकि chances are high as an Indian citizen वो आपसे पूछ सकते हैं कि आप अपना रिटर्न टिकट दिखाओ, आप अपना होटल्स दिखाओ, and if you have enough cash और not. So if you are taking all this measures तो आप लोग का बिल्कुल वहाँ पे एंट्री आपको बहुत ही आसानी से मिल जाएगी, कोई इशू नहीं होगा। तो बस इतना ही है यार, बहुत ही आसान प्रोसेस है, बहुत ही सिंपल प्रोसेस है। और बस एक छोटा सा वीडियो था जिसमें मैं आप लोग को बताना चाह रहा था क्या क्या आपको प्रिकॉशंस लेने हैं। और इसके बाद से अब वीडियोस आनी शुरू हो जाएंगी सारी कंट्रीज़ की। So make sure you subscribe this channel. Till then have a nice day.